हाई एवर्वन मेरे चैनल पे आपका वह वह स्वाक्त है आज मैं आपके लिए एक नया डिजाइन लिख कर रही हूं जो के आप मफलर में जाप्ट में जा फिर किसी भी मनपसंद प्रजेक्ट में डाल सकते हैं तो इसके लिए हमने दो-दो के मल्टिपल में फंदे लेने हैं तो लीजिए मैंने बाराम फंदे लिए हैं तो डिजाइन बनाना शुरू करते हैं पहली स्लाई हम ऐसे ही उल्टी सीदी डाल लेंगे से हमने सीधी स्लाई डाल ली है और एक उर्टी स्लाई डाल लेंगे अब हम डिजाइन शुरू करते हैं यह पहला फंदा है जो हम ऐसे ही उतार लेंगे और दागा अपनी तर्फ करेंगे दो फंदों का ऐसे दागा अपनी तर्फ करते हुए एक फंदा बोन लेंगे लेकिन यह दोनों फंदे गराएंगे नहीं इसके बाद यह जो पहला फंदा है इसे हम पिछली साइड से बोन लेंगे देखिए तो यह दो फंदों के तीन फंदे बन गए हैं अब फिर दागा अपनी तर्फ से करेंगे और दो फंदों से ऐसे स्लाई निकालते हुए एक फंदा बोन लेंगे दवारा फिर पहले फंद बुन लेंगे तो ऐसे ही हम जे स्लाई कंप्लीट कर लेंगे दो फंदों का एक बनाना है फिर एक फंदा दवारा बुनते हुए दोनों फंदे गिरा देने हैं फिर दो का एक बनाना है दागा एक फंदा और बुनते हुए जे दोनों फंदे गिरा देंगे तो ऐसे ही हम पूरी स्लाई बना लेते हैं ये पिछली साइड से बंदा बुनना है लास्ट ओला फंदा है जो ऐसे ही हमने सीधा बुन लेना है अब आते हैं डिशाइन की रॉंग सैड पर रॉंग साइड पर जो पहला पनदा है ऐसे उतार लेंगे फिर ऐसे इसलाई पर दागा गमाते हुए तीन का एक बना लेंगे, फिर दागा गमाएंगे, फिर तीन का एक बना लेंगे, फिर दागा गमाएंगे, फिर ऐसे तीन का एक बना लेंगे, फिर दागा गमाएंगे, तीन का एक बना लेंगे, फिर दागा गमाएंगे, तीन का एक, ऐसे ही हम सारी स्लाई क्लीट कर लेंगे तो देखिए यह हमारी रॉंग साइड है ऐसे ही कम्प्लीट हो गी है और डिजाइन बनना शुरू हो गया है एक स्लाई मैं और बना कर बिताती हूं पहला फंदा ऐसे ही उतारेंगे पहला फंदा ऐसे ही उतार लेंगे फिर दागा आपनी तरुफ जैसे हमने पहली स्लाई में किया था ऐसे दो काएक नाते हुए फंदे ना गिराते हुए पैला की दूबारा बोनेंगे अलब दागा अपनी तर्फ दो का एक करते हुए फंद निकालेंगे फिर दवारा पहला फंदा है दवारा भूम लेंगे तो ऐसे ही हम सारी स्लाइग कमप्लीट कर लेगे दागा अपनी कर्फ करना है दो का एक बनाते हुए पहला फंदा दुबारा भूम लेंगे फिर दागा अपने साइड पे दो का एक बनाते हुए पंदा बुन लेंगे पहला पंदा ऐसे दबारा बुनेंगे तो सारी सलाई ऐसे ही कंप्लीट कर लेंगे ये दो सलाईों का डिजाइन है बस ऐसे ही हमारा डिजाइन चलता जाएगा जैसे हमने सेक्ट रो बनाई थी ऐसे ही हम इसके बाद सेक्ट रो बना लेंगे ..दोसाइन के बाद तो बनकर हमारा डिजाइन कुछ इसाद बिसेगा तो देखिए जे कितनी संद्र लगता है आप इसे मफिलर में बनाऊ हिए स्ट ऑव्ल में बना इए जर्ट में बनाऊ हिए यह और सभी प्रजक्ट में बहुत ही संदर लगेगा तो अगर मेरी वीडियो आपको पसंद आती है तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए वीडियो को शेयर कीजिए और लाइक कीजिए मिलते हैं किसी और वीडियो के साथ तब तक के लिए बाई थैंक्यू आर वाचिंग आर वीडियो